1947 में हुए भारत और पाकिस्तान के बटवारे को आज भले ही सालों गुजर गए हूँ लेकिन इस बटवारे की चोड कई परिवारों के दिलों में आज भी जिन्दा है सालों पहले सिर्फ दो मुल्की अलग नहीं हुए थे बलकि उसके साथ ही कई लोग भी अपनों से बिचड़ गए थे ऐसे ही पंजाब के दो भाई जो 75 साल पहले बिचड़े थे जब वो मिले तो दोनों अपनी भावनाओं को काबू नहीं कर पाए और रोते हुए एक दूसरे को गले लगा लिया तब वहाँ पर मुझूद हर किसी की आँखों में आसु आ गए थे गाईस सोचिये कितना दुख होता है जब कोई अपना इतने सालों तक दूर रहे और जिन्दगी के बचे कुछी लम्हों में अपनों से मिल पाए पार्टीशन के दर्द की आदें ना जाने कब तक जाएंगी खैर इन भाईयों के भरक मिलाग के लिए एक लाइक तो बनता है ऐसे अमेजिन वीडियो के लिए शेयर सब्सक्राइब और लाइक राइस के आपने कभी किसी ऐसी कमपनी के बरे में सुना है जिसने अपने ही कस्टमर्स को खुदी का प्रोड़क्ट ना खरीदने की सला दे दी हो जी हाँ guys, ऐसा ही एक बार Patagonia नाम की company ने किया था, जो की एक clothing brand है, जिसके एक ad में उनकी jacket का एक photo और title था, जिसमें लिखा था don't buy this jacket, क्योंकि उस jacket को बनाने में water wastage और CO2 emission जैसे पर्यावरन के दुशप्रभाव हो रहे थे, लेकिन साथ ही साथ इसे बनाने में पर्यावरन सरक्षन के कुछ फायदे भी बताए गए थे, Patagonia की इमानदारी से customers काफी जादा impress हुए, और मज़े की बात ये है कि अचानक से Patagonia की sale कम होने की बजाए 30 प्रतिशत तक बढ़ गई, guys अगर इमानदारी से सच बोला जाए, तो भी काम बनी जाता है, तो आप भी एक बार स अधारन लग सकती है, लेकिन जब आप इसे करते हैं, तब आपको ये पता लगता है कि असल में ये कितनी असरदार है, plank exercise करने से पेट की चर भी कम होती है, शरीर का balance और posture सुधरता है, पेट और कमर की muscles मजबूत होती है, कमर दर्द नहीं होता, और आपका मूर भी अच्छ आपे लाइक मिलते अगली वीडियो में